पशुओं में करनी है उम्र की पहचान तो जानिए दांतों का विज्ञान। पशुओं में दांतों का विकास मनुष्य की तरह ही उम्र के साथ साथ होता है। उम्र के अलग अलग पड़ाव पर दांतों में कुछ बदलाव आते हैं। दांतों के इस बदलाव को समझ, दांतों के विज्ञान को समझ हम उम्र का पता लगा सकते हैं। ये वीडियो हमने दो पार्ट में बनाया है। पार्ट एक, जहां हमने भैंस और गाय की उम्र को जानने का तरीका बताया। ये है पार्ट दो, जिसमें हम बकरी और भेड़ की उम्र को जानने का तरीका बताएंगे। उम्र का पता करना बहुत जरूरी है। बकरियों की कीमत उत्पादन और उम्र के हिसाब से नापी जाती है। वैसे देखा जाए तो पशुपालकों ने बकरियों और भेड़ के जन्म दिवस का रिकॉर्ड रखना बेहतर है, या आप जब बकरी बाहर से खरीदते हैं तो उस पशुपालक से जन्म तारीख लेनी चाहिए। इस प्रकार के रिकॉर्ड को पशु आवक या पशु पहचान रिकॉर्ड कहा जाता है। इस विषय पर हमने वीडियो बनाया है, उसे देखना ना भूले। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। बहुत बार ये रिकॉर्ड नहीं रखा जाता है। ऐसी परिस्थिति में हमें उम्र का पता अगर लगाना है तो दांतों का उपयोग कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में जानेंगे दांतों के आधार पर किस प्रकार से भेड़ और बकरियों के उम्र की पहचान करें। भेड़ और बकरियों में तीन प्रकार के दांत होते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, सामने वाले दांत ये एक प्रकार के हैं और पीछे दो प्रकार के दांत होते हैं। सामने वाले दांतों को इंसाइजर कहा जाता है और पीछे वाले को प्रीमोलार्स और मोलार्स कहा जाता है। आपको नाम नहीं याद रहेंगे तो भी चलेगा, आप इन्हें type A, type B, type C ऐसे ध्यान में रखें। पीछे वाले दांत ऊपर और नीचे दोनों जबड़ों में हैं। वही अगर आप सामने वाले दांतों की बात करें तो ये सिर्फ नीचे वाले जबड़े में है, ऊपर वाले जबड़े में मांस ही दिखाई देता है। इसका मतलब यहाँ पर दांत नहीं होते हैं। ऐसा गाय, भैंस, बकरी, भेड़ में दिखाई देता है। सबसे पहला सवाल जो हमसे बहुत बार पूछा जाता है कि दूध के दांतों में और स्थायी दांतों में क्या फर्क है, दोनों दांतों में क्या अंतर है। बकरी और भेड़ के बच्चों में दूध के दांत होते हैं। ये दांत धीरे-धीरे उम्र के साथ गिरते हैं और इनकी जगह पर परमानेंट दांत या जिसे स्थायी दांत बोला जाता है वो आते हैं। इन स्थायी दांतों की संख्या बत्तीस होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दूध के दांत स्थायी दांतों से छोटे होते हैं और ज्यादा सफेद भी होते हैं। दूध के दांत नीचे के भाग में त्रिकोणीय होते हैं, वैसा स्थायी दांतों में नहीं दिखाई देता। स्थायी दांत आकार में बड़े होते हैं और चौड़े होते हैं। पर एक बात ये भी ध्यान में रखें, जैसे बकरियों की उम्र बढ़ती जाती है वैसे स्थायी दांत भी त्रिकोणीय होने लगते हैं, पर ये ज्यादातर छह सात साल की उम्र के बाद ही दिखाई देता है। यहाँ अभी सभी पशुपालकों के लिए हम एक टिप बताना चाहेंगे कि बकरी और भेड़ में उम्र की पहचान करने के लिए सामने वाले दांतों का ही उपयोग करें। सामने वाले दांतों को देख हम अनुमान लगाते हैं कि इस पशु की उम्र क्या हो सकती है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं बकरी और भेड़ के बच्चों में दांतों का विकास किस प्रकार होता है। बकरी के बच्चे का जब जन्म होता है तो उसे सामने वाले दो दूध दांत होते हैं। जैसे बच्चे की उम्र बढ़ती जाती है तो बाकी दांत आना शुरू हो जाता है।
दूसरे हफ्ते में चार दांत, तीसरे हफ्ते में छह दांत और चौथे हफ्ते तक आठ दांत। जब बकरी का बच्चा एक महीने का होता है तो उसे सामने वाले दूध के आठों दांत आ जाते हैं। अभी धीरे धीरे दूध के दांत घिसने लगते हैं, बिल्कुल चपटे से या घिसे हुए लगने लगते हैं। बकरी और भेड़ में एक साल की उम्र के बाद परमानेंट दांत आना शुरू हो जाते हैं। तो चलिए अभी चलते हैं वीडियो के आखिरी और महत्वपूर्ण पड़ाव की तरफ। बकरियों और भेड़ में दांतों का विकास होने की उम्र क्या है? भेड़ और बकरी में अभी जो परमानेंट दांत आएंगे वो समूह में आने वाले हैं, मतलब कि एक साथ दो आने वाले हैं। सामने वाले आठ दांत है, मतलब कि ये चार ग्रुप्स में आने वाले हैं। पहले आप इन समूह को समझ लीजिए। सबसे पहला दांतों का समूह ये बीच वाला, उसके बाद ये दूसरा समूह, उसके बाद ये तीसरा समूह और ये चौथा समूह। बस अभी आपको ये ध्यान में रखना है कि कौन से दांतों का जोड़ा कौन से उम्र में आता है। सबसे पहला है मध्य दांत का समूह। इनका विकास एक से डेढ़ साल में होता है। ऐसी बकरियों को लोकल भाषा में दो दांत वाली कहा जाता है। दूसरे समूह का विकास डेढ़ से दो साल में होता है और इन्हें चार दांत वाली कहा जाता है। फिर तीसरे समूह का विकास ढाई से तीन साल में होता है और ऐसी बकरियों को लोकल भाषा में छह दांत वाली कहा जाता है। चौथे समूह का विकास साढ़े तीन से चार साल तक होता है और इन्हें आठ दांत वाली कहा जाता है। बकरी तथा भेड़ में पाँच सालों तक दांतों का विकास पूरी तरह से हो जाता है। पाँच साल के बाद अगर आपको उम्र का अनुमान लगाना है तो दांत कितने घिसे हुए हैं उस हिसाब से देखना पड़ेगा। सबसे आखिरी में हम बताना चाहेंगे, हर बकरी हर भेड़ अलग है। दांतों का विकास अन्य चीजों पर भी निर्भर करता है, जैसे कि पशु आहार, उनका स्वास्थ्य। इसीलिए हर पशु में दांत का विकास थोड़ा अलग हो सकता है, पर इस डेंटिशन मेथड का उपयोग उम्र की पहचान के लिए करना कभी भी बेहतर है।